आपके मन में एक प्रश्ण होता है कि राम जी ने लंका जाते समय रावन से युद्ध करने के लिए वानरों की सेना क्यों बनाई कभी सोचा आपने आपको कुछ हो रहा है विचार पंसतो प्रभू कुछ मन में आ रहा है मेरे मन में आ रहा है इलेक्षन के रिजल्ड के बाद मुझे बहुत समझ में आ रहा है कि राम जी ने मनुष्य की सेना न बना कर वानरों की सेना क्यों बनाई चार जुन के रिजल्ड के बाद इतना समझ में आया कि राम जी ने अच्छा हुआ वानर की सेना बनाई अच्छे से राम जी के साथ रहे रावन के साथ युद्ध की विजय प्राप्त होई यदि मनुष्य की से ना लेकर राम जी गए होते न तो यह मनुष्य राम जी के साथ तो चलते लंका भी पहुंच जाते लेकिन लंका जाकर देखते ओ रावन की लंका सोनी की वनी है यह सार कर हुई हैं सस्ता राशन चाहिए सस्ता गेहूं चाहिए सस्ता चावल चाहिए उस थोड़े बहुत धन रुपिये के प्रलोभन में एक साधू का साथ छोड़ दिया भारत के लोगों ने कितना सुन्दर आयोजन नरेंदर भाई मोदी का था कि 400 से अधीक सीट आये तो आने वाले दिनों में निर्णई लेने में या परिवर्तन लाने में कठिनाई नहीं होगी लेकिन हमारे अपने ही सनातन धर्मी हिंदू भाईयों ने बड़े दुख का विशए है मुस्लिम भाईयों ने 90 परसंट वोट किया और ये कहलाने वाले सनातन हिंदू धर्मी ने केवल 50-55 परसंट वोट किया मैं आपके हाथ उंगली देखना नहीं चाहता हूँ या दिखाना नहीं चाहता हूँ कि हम कैसे है लेकिन बड़ा दुख होता है कि हरी का एक लाल है 70 साल के बाद कोई एक हिंदू सनातन धर्मी सनातन धर्मों को आगे बढ़ाने वाला भारत का नेतृत्व करने वाला भारत को विश्व गुरु बनाने वाला एक आदमी आया और 10 साल काम करके एक मांग रखी थी कि अब की बार 400 पार लेकिन 300 पार भी नहीं किया है आदे लोगों ने वोटी नहीं किया और जिनों ने वोट किया वो प्रलोभन में फच गया है मुफत का राशन मिलेगा ये मिलेगा वो मिलेगा अरे राशन पानी तो भाग्य की बात होती है यह दिन दूर नहीं यदी जन संख्या पर नियंत्रण नहीं किया गया तो विधर्म की संख्या बढ़ेगी और यह कथा किर्टन करना भी कठिन हो जाएगा रात को सोय होंगे आपके गले काटकर लोग चले जाएंगे इतियास के पत्ते पल्टिन चत्रपती शिवा जी महराज ने यह मोहिम चलाई थी लेकिन चत्रपती शिवाजी महाराज को सनातनी हिंदु धर्मी ने ही साथ नहीं दिया और आगे बढ़े तो महाराना प्रताप ने ये मोहिम चलाई थी उनके अपने ही लोगों में फूट पड़ गई और उनने साथ नहीं दिया और आगे बढ़े भारत आजाद हुआ तो सरदार वलब भाई पटेल ने मोहिम चलाई लेकिन उनको ही अपने ही लोगों ने साथ नहीं दिया और आजादी के सतर साल के बाद एक आदमी दस साल के अगाह परिश्रम के बाद चार सो पार जाना चाहता था लेकिन हमारे अपने हिंदू सनातन धर्मी नहीं उनका साथ नहीं दिया मैं तो मोधी जी को यदि मेरी आवाज पहुचे तो यही सला दूँगा भाई आप सतर साल के हुए हो खाप एकर मोज करो ये किसी के नहीं होने वाले हैं इनको गुलामी करने की आदद ही पड़ गई है एक आदमी ने बहुत सुन्दर लिखा कैसा लग रहा था कि हिंदू जागा है एशा लग रहा था पिछले 10 सालों में कि हिंदू जागा है लेकिन कल समझ में आया जागा था बातरूम करने के लिए फिर सो गया क्या हिंदु जागा है यदि बहु मत होता तो भारत का द्रश्य कुछ और होता हम अपने आपको भारतिय मानते हैं तो भारत का सम्वीदान थोड़ा बहुत जानना चाहिए बारत का गणतंत्र हमें समझना चाहिए और हमें हमारी जिम्मेवारी समझ कर काम करना चाहिए था लेकिन अब क्या करें ये प्रवचन यदि दो मईने पहले किया ओता तो अच्छा था मैं भी अमेरिका से अभी अभी आया लेकिन हमें तो विश्वास था पता नहीं ऐसा निकलेगा एक बात याद रखिएगा मोदी जी तो प्राइम मिनिस्टर बनेंगे वो तो वड़ा प्रदान होई चुके हैं लेकिन जो उनको निर्णई लेने हैं वो नहीं ले पाएंगे क्योंकि अलपसंक्यक है जो उनको क्रांती लानी वो नहीं कर पाएंगे तो इस दोर से ये मोदी जी की हार नहीं है ये हम हिंदुों की सनातन धर्म की हार है ये लोगों की हार है और हम लोग वो छोड़े-छोड़े प्रलोभन में हैं मुफत का राशन मिलेगा, गेस का बाटला सस्ता हो जाएगा, तेल सस्ता हो जाएगा, अवे लई लो सस्तु कर जो वे तमें, धर्म के, इस सनातन धर्म के उजागर करने में एक बहुत बड़ी आश्य थी, एक बहुत बड़ा होप था, लेकिन नतीजे के बाद है, बहु मती स कि मोदी जी नहीं आये, तो एक